To my YouTube channel दोस्तों, जितने भी B.Ed के अभ्यर्थी हैं, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ, आप लोगों को भी प्राइमरी में से जो आप लोगों को निकाला गया था, फाइनली आप लोगों को उसमें शामिल कर लिया गया है। छत्तीसगढ़ से जो है हमारा फैसला जो है वो फाइनली फिर से आ चुका है, हमारे supreme court का फैसला आ चुका है। उसमें साफ साफ बता दिया गया है कि जितने भी B.Ed के स्टूडेंट हैं जिनको कि बाहर निकाला गया है, उन सभी को फिर से शामिल किया जाए। यानी कि जितने 18 से लेकर के, यानी कि 2018 से लेकर के 2023 के जो भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने B.Ed किया है, उन सभी को फिर से शामिल किया जाए। क्योंकि हमारे जो आपको बता दें कि जो जजमेंट चल रहा था हमारे supreme court में, हमारे हाई कोर्ट में, हर जगह ये चीज़ें चल रही हैं। तो हमारे जो वकील हैं, जो B.Ed के वकील थे, उन्होंने रिक्वेस्ट किया और उन्होंने इस पर ही केस लड़ा है कि आखिर जो 18 से 23 के स्टूडेंट हैं जो कि गवर्नमेंट की बातें जो है वो सुन करके या फिर गवर्नमेंट का जो फैसला है, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी थी उसको पढ़ करके और उन्होंने B.Ed किया ताकि वो 1 to 5 से लेकर के टीचर बने, तो उन सभी का क्या होगा। ठीक है, जो 18 से 23 के स्टूडेंट हैं उनको मौका दिया जाए, इसके बाद जो स्टूडेंट B.Ed करेंगे उनको मौका नहीं दिया जाएगा। तो हमारे supreme court ने इस फैसले को मान लिया है। और आपको बता दें कि जितने भी 2018 से लेकर 23 तक के स्टूडेंट हैं जिन्होंने B.Ed किया है उनको फैसला दे दिया है फाइनली उन्होंने कि उनको मौका दिया जाए। लेकिन उन्होंने एक चीज़ कर दी है कि अपने अपने स्टेट के supreme court पे जो है उन्होंने हाई कोर्ट पे ये फैसला छोड़ दिया है। जी हाँ, supreme court ने फैसला दिया है कि हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाई कोर्ट में ये मामला जो है पेंडिंग रहेगा और जितने स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन किया जाएगा उनके जो ज्वाइनिंग लेटर है उसमें साफ-साफ लिखा रहेगा कि जब तक ये हाई कोर्ट में फैसले चल रहे हैं तब तक के लिए अस्थायी रूप से आपका चयन किया जाता है। अगर हाई कोर्ट जो है ये फैसला ले लेती है कि B.Ed को 1 to 5 से बाहर किया जाए तो फिर आपकी नौकरी भी जा सकती है। ठीक है, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो बिहार के स्टूडेंट पर भी ये लागू किया जाएगा और आप लोगों को भी भर्ती किया जाएगा 1 to 5 के टीचर वैकेंसी में।